हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले यस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बड़ी खबर के बारे में, जो कि बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में भी रिक्वेस्ट कर रहे थे, सर इस टॉपिक को, इस खबर को ज़रूर कवर कीजिएगा। सो चलिए इस खबर को तो हम लोग कवर करेंगे ही करेंगे, बट उसी के साथ साथ इंपॉर्टेंट लर्निंग लेसन भी आप लोगों को मिलने वाला है। ठीक है, अभी ये लर्निंग लेसन मतलब क्या, देखिए दोस्तों मैं हमेशा आपको बताता हूँ कि शेयर मार्केट के कुछ अपने अपने नियम होते हैं, कंपनीज़ के अपने अपने कुछ नियम होते हैं, ठीक है, एंड उस हिसाब से उनको यहाँ पे चलना पड़ता है। सो ये जो कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं ना दोस्तों, जो कि लोग क्या करते हैं, लर्निंग लेसन में कवर करता हूँ बट उसको वो स्किप कर देते हैं और बाद में उसी पॉइंट्स से रिलेटेड जो मैंने वीडियो बनाए उसी से रिलेटेड डाउट कमेंट सेक्शन में भी पूछते हैं। तो इसलिए रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर देख रहे हो वीडियो तो पूरा देख लेना, स्किप करोगे तो आपको ही आधा अधूरा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। फाइन, तो चलिए सबसे पहले जो लोग सवाल पूछ रहे हैं, सर ये जो fraud की खबर सामने आ रही है कि इंडिया का सबसे biggest banking fraud से रिलेटेड जो खबर चल रही है, बहुत सारे मीडिया चैनल के ऊपर चल रही है, क्या ये सच है? तो दोस्तों इस सवाल का जवाब मैं आपको देना चाहूँगा, हाँ, बट बट रुकिए, मैं जैसे मैंने आप लोगों को बोला ना, जो जल्दबाजी करेगा ना वो इसीलिए वो अटक जाता है। तो दोस्तों कुछ नियम होते हैं, इन नियमों को सीखिए। ये शेयर मार्केट के कुछ नियम है, ये कंपनी के नियम है। जब भी कोई fraud होता है उससे रिलेटेड कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। और ये चीज़ें दोस्तों मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे बताता हूँ। मैं आपको एक वार्निंग भी देना चाहूँगा। देखिए होता क्या है कि जो चीज़ें मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाता हूँ, बहुत सारे चैनल इस, इसी वीडियो को कॉपी करके आपको बताएंगे, ठीक है, और आपसे पैसे भी मांगते कि आओ हम आपको शेयर मार्केट सिखाएंगे करके, ठीक है। वो और कुछ नहीं करते, इधर से पूरा कंटेंट उठा लेंगे और आपसे बाद में पैसे मांगे कि, कि हम आपको एक्स्ट्रा शेयर मार्केट के ऐसे ही कुछ अंदर की जो बातें होती है वो आपको बताएंगे, सिखाएंगे करके। तो दोस्तों कोई कुछ पैसे देने की ज़रूरत नहीं, ये सारी चीज़ें मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाता हूँ, ठीक है। कल परसों शायद से इसी वीडियो को कॉपी करके वीडियो डाल देंगे, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो बताने का मकसद क्या है दोस्तों, जब भी इस प्रकार की कोई चीज़ें होती है, घटनाएं होती है fraud, तो उसके कुछ नियम होते हैं जो कि आपको पता होने चाहिए। जैसे कि देखिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ को समझो। देखिए fraud कब होता है आप मुझे बताओ। क्या fraud अभी जो खबर आई है, क्या fraud अभी होता है? बिल्कुल भी नहीं दोस्तों, fraud बहुत पहले हो चुका होता है, बाद में पता चलता है हम लोग को कि हमारे साथ fraud हुआ है करके। जैसे कि चलो एक एकदम रफली एग्जांपल देता हूँ कि मान लीजिए आपका कोई दोस्त है मिस्टर श्याम करके, ठीक है, उसने आपसे क्या कर लिया, दस हज़ार रुपया ले लिया, ठीक है, आपका दोस्त है, ठीक है, पर बाद में वो पैसा देने का टाइम आ गया, वो दे नहीं रहा है, दे नहीं रहा है, तो हमें लगा कि ठीक है फाइनेंशियली कोई कंडीशन होगी, बट बाद में पता चला उसने दस हज़ार रुपये का जुआ खेल लिया, या फिर जिस काम के लिए उसने पैसे लिए थे हमें बताकर कि, अ, मेडिसिन से रिलेटेड चाहिए था, थोड़ा इमरजेंसी है, तो हम लोगों ने भी दे दिए थे। बाद में पता चला कि उस काम के लिए उसने इस्तेमाल ही नहीं किए। सो बाद में हमें पता चलता है ना कि अरे हमारे साथ धोखाबाजी हुई है, fraud. जब पैसा देते हैं हमें तभी पता नहीं चलता है कि सामने वाली पार्टी क्या करेगी करके। तो ये मैं आप लोगों को क्यों बता रहा हूँ कि जो fraud डिटेक्ट होते हैं ना दोस्तों, जैसे कि अभी 2023 अभी हम लोग वीडियो बना रहे हैं, ठीक है, तो ये fraud 2023 में नहीं होता है, ये fraud पहले ही हो चुका होता है। 2000 मतलब आप कह सकते हैं 5 साल पहले, 7 साल पहले, 8 साल पहले, हाँ डिटेक्ट बाद में होता है कि बैंक जो किसी को लोन देती है, ठीक है, कंपनी को, अभी वो लोन वापस आना चाहिए ना, अगर वो इंटरेस्ट का पैसा, प्रिंसिपल का पैसा वापस नहीं आ रहा है तो बैंक बोलती है अरे ये तो डिफॉल्ट कर रहा है, एंड इसका बिजनेस देखा गया तो वही कर क्या रहा है, एंड बाद में पता चलता है अरे इसने तो डिफॉल्ट इसीलिए किया क्योंकि ये तो गफलेबाजी कर रहा था, ऐसा तो कुछ ये कर ही नहीं रहा है। तो सबसे पहला नियम से क्या सीख गया आप fraud से रिलेटेड, कि जब भी कोई fraud की खबर आती है, यस fraud आज नहीं हुआ होता है, fraud बहुत सालों पहले हुआ होता है, डिटेक्ट अभी हुआ होता है, कार्रवाई अभी चल रही होती, ये पॉइंट आपको पता है यहाँ पे होना चाहिए। ये एक पहला पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा मैं ये क्यों बोल रहा हूँ वो आपको बाद में पता चलेगा। सेकंड दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट, जब भी कोई banking fraud होता है ना दोस्तों, उसके दो ही पॉइंट होते हैं। कौन सा पॉइंट होता है कि आप बैंक से क्या लेते हो, अल्टीमेटली लोन ही तो लेते हो। तो लोन आप जो लेते हो, मान लीजिए आपने ईमानदारी से लोन लिया, ठीक है, जैसे आपने बोला कि मुझे बिजनेस के लिए लोन चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ध्यान से सुन लेना कि बिजनेस के लिए लोन मुझे चाहिए करके, ठीक है, और आपने बैंक ने दे दिया बिजनेस के लिए लोन चाहिए, डॉक्यूमेंट्स भी प्रोवाइड किए, बट बाद में हमने उसको बिजनेस के लिए इस्तेमाल ही नहीं किया, हमने उसको पर्सनल यूज़ के लिए इस्तेमाल किया। मैंने शेयर्स खरीद लिए, म्यूचुअल फंड खरीद लिया, प्रॉपर्टी खरीद ली, घर खरीद लिया, पार्टी कर ली दोस्तों के साथ, आप समझ रहे हो, उसको बोलते हैं fraud. एंड दूसरा टाइप कौन सा होता है एक और fraud का, कि आपको लोन चाहिए, ठीक है, एंड लोन किसके लिए चाहिए, बिजनेस के लिए चाहिए। मैं ईमानदारी के साथ बिजनेस के लिए इस्तेमाल करूंगा, बट मुझे पता है कि मेरे पास ऐसे अच्छे डॉक्यूमेंट्स नहीं है, सिक्योरिटीज़ नहीं है, तो फिर मैं क्या करता हूँ, यस घपलेबाजी वाले डॉक्यूमेंट्स बैंक को प्रोवाइड करता हूँ और लोन लेता हूँ, बट उसको बिजनेस में इस्तेमाल करता हूँ। बट ये भी गलत है, दोनों चीज़ गलत है कि आपने झूठे डॉक्यूमेंट्स दिए एंड सही काम के लिए इस्तेमाल किया, वो भी fraud ही हो गया क्योंकि आपने झूठे डॉक्यूमेंट्स पेश किए। या फिर आप क्या करो, सही डॉक्यूमेंट्स दो बट जिससे लोन मिलता है उससे आप पार्टी करो, इसको भी fraud बोलते हैं। बैंकिंग में जो भी fraud होते हैं ना दोस्तों, लोन से रिलेटेड, दैट्स इट, ये दो ही कैटेगरी में ये fraud हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। ये मैं पहले आप लोगों को इसीलिए सारा मतलब बेसिक क्लियर करवा रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं डायरेक्टली जंप करूँगा खबर के ऊपर तो आपको बाउंसर चला जाएगा, आपको लगेगा मैं चाइनीज़ में क्या बड़बड़ रहा हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ें हमें समझ में आनी चाहिए। देन दोस्तों पॉइंट नंबर 3 वेरी इंपॉर्टेंट, थोड़ा प्रेजेंटेशन खराब होता है बट काम की चीज़ आपको पता होनी चाहिए, इसलिए बोल रहा हूँ। तो पहला चीज़ आप लोगों ने समझ लिया कि fraud बहुत सालों पहले होते हैं, डिटेक्ट बाद में होता है। देन सेकेंड, fraud करने के दो तरीके होते हैं, झूठे डॉक्यूमेंट्स दो या फिर, अ, सही डॉक्यूमेंट से, अ, पैसा ले लो और बाद में पर्सनल चीज़ के लिए इस्तेमाल करो। एंड थर्ड वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों कि जिसके साथ fraud होता है बैंक, ठीक है, अभी खबर कब आ जाती है, 2023 में आ जाती है। तो लोगों को ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जितना स्टार लगाना लगा लो, अभी 2023 में fraud की खबर सामने आई ना, तो लोगों को लगता है अरे बाप रे अभी तो बैंक डूब गया। तो दोस्तों ऐसा नहीं होता है, ये ऑलरेडी बैंक को पैसा जब नहीं जाता है ना, बैंक उसको प्रोविजन करना स्टार्ट करते हैं। आप देखते हो कि ना प्रोविजन होते हैं, दस हज़ार का प्रोविजन, बीस हज़ार का प्रोविजन, ऑब्वियसली करोड़ की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये क्या होता है, वही होता है दोस्तों कि बैंक को जब टाइमली पैसा नहीं मिलता है तो वो प्रोविजन दिखाना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये ऑलरेडी बैंक्स की जो बैलेंस शीट होती है दोस्तों, पीएनएल होती है, उसमें fraud का पूरा एंट्री हो चुका होता है। तो बहुत सारे लोगों को क्या लगता है, अरे अभी fraud की खबर सामने आ गई, मतलब कल ये बैंक गया, कल बैंक ये शेयर का क्रैश होगा। दोस्तों ऐसा नहीं होता, ये ऑलरेडी उनके पीएनएल में एडजस्ट हो चुका होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, जो कि आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये मैंने इंट्रोडक्शन इतना बड़ा दे दिया, खबर के ऊपर अभी हम लोग आए भी नहीं। खबर क्या बड़ी नहीं होती है दोस्तों, अभी ये जो हम लोगों ने मेहनत की है, जैसे मैं बोलता हूँ ना कि कोई भी बिल्डिंग होती है उसका ये बेस इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, जिसका बेस ही क्लियर नहीं होगा ना उसकी इमारत भी क्या रहेगी, बहुत ही खोखली रहेगी। अभी मैंने आपका इतना टाइम लिया ना, ये बेस आप लोगों का स्ट्रॉन्ग किया है। अभी हम लोग खबरों के ऊपर जाएंगे ना, आप देखिए कितना आपको फटाफट समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए अभी आ जाते हैं दोस्तों न्यूज़ के ऊपर। ED ने अरेस्ट कर दिया है former managing director of Bhushan Steel in bank fraud case of 56,000 crore. बाप रे बाप दोस्तों, ये इंडिया का सबसे बड़ा banking fraud है 56,000, क्योंकि ऑब्वियसली 56,000 करोड़, क्योंकि इसके पहले का जो रिकॉर्ड था वो एबीजी शिपयार्ड के ऊपर था, लगभग 22,000 करोड़। हाल ही में ही देखा था 2022 में हम लोगों को इससे रिलेटेड खबर आई थी, बट 2022 में हुआ क्या fraud? नहीं, fraud बहुत पहले हुआ था, 4 5 6 7 साल पहले हो जाता है, बाद में पता चल जाता है कि अरे इन्होंने तो चूना लगाया हम लोगों को। तो 56,000 करोड़ का fraud देखने को मिला। एंड कंपनी का नाम क्या था? Bhushan Steel. ये शेयर मार्केट में भी थी कंपनी, ठीक है। तो ED ने अभी क्या किया है, जो एमडी है, कंपनी के प्रमोटर है, उनको अरेस्ट किया, इसीलिए ये खबर अभी वापस हम लोग को देखने को मिल रही है, ठीक है। ये अभी खबर मैं क्यों कवर कर रहा हूँ? यस, अभी आपको हर जगह पे देखने को मिला होगा कि नीरज सिंघल, ये जो कंपनी के प्रमोटर है, ठीक है, एंड जो पुराने मैनेजिंग डायरेक्टर थे Bhushan Steel के, उनको यहाँ पे ED ने क्या कर दिया, अरेस्ट यहाँ पे कर दिया है। Then आप देख सकते हैं, देखिए पच-, छप्पन हज़ार करोड़ का आरोप है इनके ऊपर बैंक के fraud का। अभी तो ये सारी चीज़ें केस बीस चलेगा, आप सभी लोगों को पता ही है। एंड इसी चीज़ के चलते आप देख सकते हो दोस्तों, स्पेशल कोर्ट ने उनको क्या किया है, 20 जून तक वो यहाँ पे ED के कस्टडी में यहाँ पे रहने वाला है। सो मामला बहुत ही सीरियस है दोस्तों, इसीलिए F S, S F I O के अंडर ये मामला हम लोग को जाते हुए देखने को मिल रहा है। एस एफ आई मतलब सीरियस fraud इन्वेस्टिगेशन ऑफिस, इसके अंडर मामला आ जाता है ना दोस्तों, मतलब समझ लेना कि कुछ ज़्यादा ही मतलब कांड करके रखा हुआ है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। वैसे भी अमाउंट से हम लोगों को पता चल ही जाता है कि छप्पन हज़ार करोड़ का fraud यहाँ पे हुआ है, ठीक है। Then दोस्तों अभी आ जाते हैं कि fraud उन्होंने किया क्या है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि उनके ऊपर एक्यूज लिखा हुआ है, मतलब आरोप यहाँ पे लगा हुआ है कि उन्होंने शेल डमी कंपनीज बनाई एंड उसी के साथ साथ जो पैसा है वो एक कंपनी से अनदर कंपनी में यहाँ पे घुमा दिया है। ऑब्वियसली ये इस, किस लिए किया जाता है, पर्सनल यूज़ के लिए किया जाता है। The funds were circulated to infuse the capital by proper and other, ओहो देखा लिया, पर्सनल पर्पस के लिए। मैंने आप लोगों को क्या बताया था, दो ही fraud के कारण होते हैं। उन्होंने क्या कर लिया, पैसे लिए, ठीक है, कहाँ से, मतलब लोन, बैंक से लोन ले लिया एंड पर्सनल पर्पस के लिए यूज़ किया, प्रॉपर्टी खरीद ली, गाड़ियाँ खरीद ली, शेयर्स म्यूचुअल फंड में, क्या उसके लिए आपने लोन लिया था? बिल्कुल भी नहीं, किसी और मकसद के लिए लिया होगा। कौन सा मकसद के लिए लिया होगा वो भी अभी हम लोग देख लेते हैं। ये देखिए, इस मकसद के लिए लिया था कि JSW steel and Hindustan zinc के साथ वो बिजनेस करने वाले थे। कौन? भूषण स्टील वाले। तो इसीलिए ये जो भूषण स्टील वाले ने बैंक्स के साथ लोन लिया था, पर बाद में पता चला कि कोई बिजनेस के लिए लोन इन्होंने इस्तेमाल ही नहीं किया, खुद के ही मज़े यहाँ पे मार रहे हैं। और दोस्तों ये तो एकदम ज़बरदस्त पहुंचे हुए निकले। जैसे मैंने कहा कि दो टाइप के fraud होते हैं, इन्होंने तो दोनों fraud कर दिए। मतलब जो डॉक्यूमेंट्स भी इन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड किए ना दोस्तों, वो भी फेक प्रोवाइड किए थे। मतलब फेक डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड किए, पैसा लिया, सही काम के लिए भी इस्तेमाल ना करते हुए वो भी पर्सनल चीज़ के लिए इस्तेमाल किया। मतलब बहुत ही रेयर देखने को मिल जाता है। आइदर एक टाइप का fraud होता है या फिर सेकंड टाइप का, ये तो दोनों टाइप का fraud है। झूठे डॉक्यूमेंट्स भी दे दिए और आया हुआ पैसा भी क्या कर लिया, यस, पर्सनल पर्पस के लिए उन्होंने इस्तेमाल यहाँ पे किया है। एंड इस चीज़ के चलते दोस्तों उन्होंने, अगर मैं आपको बताऊँ, 36 बैंक को चूना लगाया है। कितना? 36, ऑब्वियसली 56,000 करोड़ ये एक बैंक दे सकती है। बट अगर वो एक बैंक मान लीजिए, अगर एक ही बैंक ने दिया होता, आज समझ लीजिए उस बैंक की हालत क्या हो गई होती। इसलिए दोस्तों जब भी बड़ा लोन दिया जाता है ना तो उसको डिवाइड किया जाता है। इसलिए 36 बैंक ने अलग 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 छोटे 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 बैंक ने मिलकर, और इसमें बड़े भी बैंक है, उन सब लोगों ने मिलकर क्या किया, लोन दिया। बट इसमें सबसे ज़्यादा अगर किसी को नुकसान हुआ है तो वो दो बैंक है। एक है State Bank of India and दूसरी है Punjab National Bank as expected. अभी बुरा मत मानना, बट क्या करें, सरकारी बैंक्स तो होती है और टॉप करेंगे ही करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो SBI एंड कौन सी है, pnb. ये दो बैंक्स को मजबूत चूना यहाँ पे लगाया जा चुका है। अभी 36 बैंक है और भी बैंक्स का नाम है, बट इनको जितना चूना लगाया उतना और किसी को नहीं लगाया। इलाहाबाद बैंक का भी नाम है और भी फलाना फलाना बैंक का नाम है, वहाँ पे 1700 करोड़ का fraud हुआ, बट इनको ज़बरदस्त यहाँ पे झटका यहाँ पे इन्होंने दिया है। सो ठीक है, ये खबर पता चल गई। अभी जैसे मैंने शुरुआत में इतना क्यों बड़बड़ किया था आपको बोलने के लिए, अब लोग इमीडिएटली सोचेंगे चलो sbi का शेयर तो गया काम से, pnb का शेयर गया काम से। अरे नहीं नहीं नहीं, यही तो मैंने इस शुरुआत में इसलिए तो बेस आपको सिखाया। ये ऑलरेडी उन्होंने प्रोविजन में लिखा हुआ रहेगा, उनके ऑलरेडी बुक्स ऑफ अकाउंट में जितना पैसा डूबा है ना वो रिकॉर्ड हो चुका होगा। सो जो लोगों को ये लगेगा अरे ये तो अभी क्रैश हो जाएगा, ये तो बर्बाद हो जाएंगे, नहीं, वो ऑलरेडी हम लोगों को सारी चीज़ें रिकॉग्नाइज होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी होती है। उसी को तो अकाउंटिंग सारी चीज़ें यहाँ पे बोली जाती है। ठीक है, उसके बाद हम लोग थोड़ी देर बाद इस टॉपिक को थोड़ा और कंटिन्यू करेंगे। सो ये जो भूषण स्टील है, ठीक है, ये तो कंपनी चली गई, आप सभी लोगों को पता है। अ, फिर, अ, एनसीएलटी में गया था, इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग में चली गई थी, पूरी तरीके से इसको बेचा गया था। एंड दोस्तों तभी tata स्टील ने क्या किया था, इस कंपनी को खरीदा था। 2018 की यहाँ पे बात है, और tata स्टील ने खरीदा, tata ग्रुप ने खरीदा। इसीलिए बैंक के ऊपर बहुत बड़ी मेहरबानी हो गई दोस्तों कि लगभग लगभग tata स्टील ने बैंकों को एटलीस्ट टू थर्ड मतलब 35,200 करोड़ रुपया वापस दिया। अगर कोई दूसरा होता तो इतना बड़ा डील भी नहीं कर पाता, ये तो tata था इसलिए उन्होंने यहाँ पे कर लिया। सो tata स्टील ने इस शेयर को खरीदा था, आपको याद भी होगा ये वाला share Tata steel B S L, B S L मतलब यही Bhushan Steel. सो अभी ये लिस्टेड नहीं है दोस्तों, इसको हटा दिया गया है, बट यस tata स्टील ने इस कंपनी को यहाँ पे खरीदा था। तो इसी चीज़ के चलते एक जान में जहान इसीलिए आ गया। यस छप्पन में से हम कह सकते हैं लगभग पैंतीस दो सौ करोड़ ये यहाँ पे बैंक्स को वापस यहाँ पे मिल गए, वरना तो मतलब बैंक्स की तो और भी हालत यहाँ पे ख़राब हो सकती थी। तो ये ऑब्वियसली हम कह सकते हैं one of the biggest banking fraud हम लोग को इंडिया में देखने को मिला है, जो कि ऑलरेडी हुआ होता, होते हुए देखने को मिला था, बट इससे रिलेटेड इन्वेस्टिगेशन अभी हम लोग को जोर पकड़ते हुए देखने को मिल रही है। So state bank of India क्या क्रैश होगा? नहीं, ऑलरेडी प्रोविजनिंग हो चुकी है। क्या pnb क्रैश होगा? तो नहीं, ऑलरेडी प्रोविजनिंग हो चुकी है। शुरुआत ही pnb ने की थी कि जब यहाँ पे इनको वापस पैसा आने वाला था इंटरेस्ट का, लोन का, वो आ ही नहीं रहा है, आ ही नहीं रहा है, डिले हो रहा है, नब्बे दिन हो गए, एक सौ अस्सी दिन हो गए, लगातार बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। बाद में बोल दिया अरे ये तो Bhushan Steel डिफॉल्ट है गया करके। फिर देखा गया तो डिफ़ॉल्ट कैसे हो गया इतनी बड़ी कंपनी, फिर चेक किया तो भाई साहब ये तो fraud का मामला निकल गया। तो इसलिए दोस्तों इन चीज़ों को सामने आने के लिए बहुत टाइम लगता है। सो आई होप आपको पूरा सिनेरियो केस भी समझ में आया होगा, fraud से रिलेटेड चीज़ें भी फ्री ऑफ कॉस्ट सीखने को मिली होगी। संभाल करें ना, बहुत सारे लोग इस चीज़ को कॉपी करके आपको बेचने की कोशिश करेंगे। कोई भी चीज़ खरीदने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे अवेलेबल है। सो क्या S B I P N B crash होगा? नहीं, बट येस ये बात गलत, इसीलिए तो लोग आप देख सकते हो ना ये स्टॉक भागते क्यों नहीं है, ये देखिए ये नीचे क्यों रहता है दोस्तों, इसी चक्कर में नीचे रहता है। अभी एक बीच में अभी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रहा था, सडनली नीरव मोदी की खबर आ गई, pnb खत्म ही हो गया, चल ही नहीं रहा है। ये तो पब्लिक का पैसा, इसका टैक्स पेयर का पैसा चलता रहता है, वो अगर सरकार ने हटा दिया ना पाँच रुपये पे आ जाएगा स्टॉक, ठीक है। तो इसलिए सरकारी कंपनीज में जाने से पहले हज़ार बार सोचना होता है, खास करके मैं बैंकिंग की बात कर रहा हूँ और उसमें वर्स्ट में बेस्ट एक ही है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, क्योंकि इनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है। किसी ने चूना भी लगा दिया तो उनका चूना का जो परसेंटेज रहता है वो शायद से वन परसेंट से भी कम होता है। गलत तो गलत है, मैं कोई गलत को सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, but yes state bank of India इसलिए डूबती नहीं है, इनका जो जर्नी रहता है इतना सब कुछ होने के बावजूद भी इनका जर्नी हम लोग को ऊपर ही जाते हुए देखने को मिल जाता है, बाकी सरकारी बैंक्स बिल्कुल भी नहीं। सो ठीक है दोस्तों, सारी चीज़ों को यहाँ पे मैंने कवर कर लिया है। इन्फॉर्मेटिव लगा होगा वीडियो तो जरूर लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट भी आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट्स में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।